तो hello friends and welcome to my YouTube channel AR EDUCATIONAL HUB. तो जैसा कि मैं आपको बता दूं कि अभी जो भी latest updates हैं नीट को लेकर, नीट की अभी Form filling date जो है वो अभी तक यहाँ पे सामने नहीं आई हुई है। और इसी के संदर्भ में अभी मैं देखूं तो जो भी नीट है वो देखा जा रहा है कि पिछले साल जो आप लोगों का सितंबर में एग्जाम हुआ था वैसा ही सिचुएशन इस बार भी क्रिएट हो रहा है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के केसेस लगातार नॉन स्टॉप बढ़ते जा रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में हो सकता है कि यहाँ पर आप लोगों का एग्जाम जो है वो थोड़ा और postponed हो सकता है, यानी लगभग आप लोगों के पास यहाँ पर समय और बन सकता है। अब बात करते हैं आखिर मैंने ऐसा क्यों कहा, तो क्या चांसेस हैं। सर देखिए, यहाँ पर जेई की जो मेन एग्जाम होती है वो भी यहाँ पर postponed कर दी गई है। और इसी के दौरान आप देख सकते हो कि जो नीट पीजी होती है यानी पोस्ट ग्रेजुएट, वो भी उनको डिले कर दिया गया है चार मंथ के लिए। कल ही परसों रिपोर्ट आई थी, उसमें कहा गया कि आपका जो भी यहाँ पर एग्जाम है वो डिले कर दिया गया है चार मंथ के लिए। तो मैं आप लोग से बस यही रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि जितने भी आप लोगों को समय मिल रहा है उसका आप यूटिलाइज कीजिए, उसको पढ़िए, बिल्कुल आप उसको यूज कीजिए, क्योंकि समय अगर निकल जाएगा तो फिर आपको दिक्कत हो जाएगी। तो जो भी आप लोग तीन मंथ मान के चल रहे थे, अभी तक में लगभग तीन मंथ मान के चल रहे थे, तो अब आप लोग के पास लगभग चार या पांच मंथ है, ये बात आप लोग जान लीजिए। नीट यहाँ पर postponed होकर रहेगी और जितने भी एग्जाम्स है वो अभी नहीं हो रहा है, इस वजह से मोस्ट प्रोबेबली चांसेस हैं कि एग्जाम यहाँ पर postponed होगा और आगे बढ़ेगा, क्योंकि बहुत सारे एग्जाम नहीं हुए हैं। अभी टेंथ की एग्जाम हो जाए स्टेट बोर्ड की, और भी बहुत सारे एग्जाम है कि नहीं हुआ है, ठीक है। तो जाहिर सी बात है कि एग्जाम होने के चांसेस बहुत ही कम है। और शिक्षा मंत्री ने भी यहाँ पर बात कही थी, ठीक है, कि एग्जाम थोड़ा डिले हो सकता है, क्योंकि एक अगस्त जो expected date रखा गया है, एक अगस्त जो है वो expected date रखा गया है यहाँ पर, वो कंफर्मेशन डेट नहीं है, वो expected date ही है एक अगस्त, ठीक है। और यहाँ पर जेई की जो एग्जाम है, जेई मेंस की एग्जाम जो postponed हुई है अगस्त अट्ठाईस या उनतीस में होनी थी, उसको भी यहाँ postponed कर दिया गया है कोविड से रिलेटेड होकर, तो उसको यहाँ पे postponed कर दिया गया है। उसकी भी जो डेट है वो अभी कंफर्म नहीं की गई है। एग्जाम से फिफ्टीन डेज पहले आप लोगों को यहाँ पे कंफर्म किया जाएगा कि आपका exam date आया हुआ है, उसके बाद ही कुछ हो सकता है, ठीक है। तो ये आप लोग बिल्कुल मान के चलो कि आप लोग का एग्जाम थोड़ा लेट हो सकता है, ठीक है। बाकी जो भी एग्जाम्स है वो भी लेट हो सकते हैं। मई में कोई एग्जाम नहीं होगा, ये गारंटी है, मई में कोई एग्जाम नहीं होगा। बचा आपके पास जून और जुलाई। तो जून में भी लगभग कोई एग्जाम होने के चांसेस नहीं लग रहे मुझे, क्योंकि कोविड केसेस लगातार बढ़ रहे हैं, वैक्सीनेशन प्रोसेस स्टार्ट है, उसके बाद भी अभी कोरोना बढ़ता जा रहा है, ठीक है। तो पिछले साल के जैसा ही इस बार भी इन्वायरमेंट बन रहा है, कोविड के केसेस पिछले साल से अकॉर्डिंग अभी ज्यादा हैं, जहां पर पिछले साल एक लाख करीब केसेस थे और यहां पर नॉन स्टॉप अभी लगभग देखा जाए तो चार लाख से अधिक केसेस यहाँ पर रेगुलरली आ रहे हैं। तो जाहिर सी बात है गवर्नमेंट भी देख रही है सिचुएशन की स्थिति और भांप रही है कि जाहिर सी बात है नीट अभी जो है थोड़ा सा डिले हो सकता है। जे एग्जाम भी यहाँ पर डिले और हो सकता है, बोर्ड एग्जाम और इसके एग्जाम की बात करें और टेंथ ट्वेल्थ की मैं बात करूं तो यहाँ उनका भी एग्जाम यहाँ पर डिले हो सकता है और टेंथ ट्वेल्थ है ज्यादा मोस्ट प्रोबेबली चांसेस है कि यहाँ पर एग्जाम उनका कैंसिल हो सकता है, ठीक है। तो चलिए ये अच्छी गुड न्यूज है आप लोगों के लिए। Form filling की बात करें तो Form filling जो है मुझे लगता है कि मई में Form आप लोगों का फिल यहाँ पर नहीं होना है, क्योंकि मई तो ये पूरा लॉक होने वाला है, तो आपका लगभग मई तक में कोई Form filling प्रोसेस यहाँ पर नहीं स्टार्ट होगी, ठीक है। जो भी हो सकता जो भी हो सकता है आप लोग का जून के फ़र्स्ट सप्ताह में, जो भी फ़र्स्ट सप्ताह में होता है जून का, तत्काल आप लोगों का उसमें हो सकता है, ठीक है, उससे पहले नहीं हो सकता है। तो देखिए आप लोग को एक अच्छी स्ट्रेटेजी बनानी पड़ेगी क्योंकि तीन से चार मंथ बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है। स्ट्रेटेजी बना के पढ़िए, बिल्कुल आप लोगों का क्वालिफिकेशन और अपने जितने भी आप लोगों ने अभी तक पढ़ा है, ठीक है, उस हिसाब से आप लोग यहाँ पर सक्सेस कर सकते हो। तो ज़ाहिर सी बात है, बिल्कुल पढ़ते रहिए और फोकस करते रहिए स्टडी पे, बिल्कुल सक्सेस ज़रूर मिलेगी। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, इन्फॉर्मेशन वीडियो थी, बिल्कुल पसंद आया होगा। तो चलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल प्रेस कर लीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।